तो एनएसई 500 में सबसे ज़्यादा गिरने वाला जो शेयर है वो है Navin Flourine. 14 परसेंट की यहाँ पे हम गिरावट देख रहे हैं और वजह यह है कि कंपनी के एमडी ने रिज़ाइन कर दिया है। एमडी के रेजिग्नेशन के बाद इतनी भारी गिरावट क्यों, और साथ ही अब आगे के लिए क्या कुछ नज़र रखना है Navin Flourine के लिए, आइए ये पूरी जानकारी लेते हैं। पूजा हमारे साथ जुड़ी हुई हैं और पूजा इस पे रिसर्च करके लाई हैं। पूजा, बताइए क्या कुछ खबरें हैं नवीन को लेके?
जी, Navin Flourine में एमडी के इस्तीफा देने के बाद हम देख रहे हैं भारी गिरावट इस वक्त है स्टॉक में। हालांकि राधेश वेलिंग जी 15 दिसंबर तक अभी बने रहेंगे, लेकिन उन्होंने निजी कारणों के चलते इस्तीफा दे दिया है। अब क्यों उनका जो भूमिका थी वो कंपनी में इम्पोर्टेंट थी, वो 2018 में कंपनी के साथ शामिल हुए थे और खास करके क्षमता विस्तार को लेकर इनकी काफ़ी अहम भूमिका थी। एफ वाई ट्वेंटी से ट्वेंटी थ्री के बीच करीब 2000 करोड़ का क्षमता विस्तार उन्होंने किया और अब एफ वाई ट्वेंटी फाइव में ये जो भी एक्सपेंशन किए हैं Navin Flourine ने, उसका नतीजा भी एफ वाई ट्वेंटी फाइव के आंकड़ों में देखने को मिलेगा। राधेश वेलिंग के इस्तीफे पर एनालिस्ट की राय निकल कर आ रही है कि मौजूदा क्षमता विस्तार पर कोई खास असर नहीं पड़ेगा। डीस्टॉकिंग के कारण छोटी अवधि में थोड़ा असर देखने को मिल सकता है, लेकिन ओवरऑल टीम अच्छी है, मैनेजमेंट अच्छा है कंपनी का और आगे कोई दिक्कत नहीं होगी होगी। हालांकि आगे के क्या प्लान्स हैं, कैपेक्स की क्या योजना है, उसको लेकर अब थोड़ी अनिश्चितता हो चुकी है। वेलिंग ने कई क्षमता विस्तार प्रोजेक्ट की पहचान की थीम की है और नए विस्तार प्रोजेक्ट अगले 1 से 3 साल में ऐलान हो सकते थे, लेकिन अब इस इस्तीफे के बाद देखना होगा कि आगे की जो कैपेक्स की योजना है कंपनी की तरफ से, जो रोड मैप है वो कैसे रहता है, क्योंकि अभी तक इसको जो भी कैपेक्स प्लान थे कंपनी के वो यही लीड कर रहे थे। अब देखना होगा आगे क्या प्लान्स होते हैं। हालांकि यहाँ पर Navin Flourine पर मॉर्गन स्टैनली की जो राइट राय आई है, अभी भी ओवर वेट, वेट की रेटिंग कायम है। जो लक्ष्य देख रहे हैं वो चार हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपये प्रति शेयर का देख रहे हैं और उनका कहना है कि ये जो बदलाव हुआ है मैनेजमेंट में उसके आने वाले नतीजों में और क्या असर पड़ता है उस पर मॉर्गन स्टैनली की नज़र बनी रहेगी। बट फिलहाल बाजार को ये खबर पसंद नहीं है और हमने देखा कि आज तेरह परसेंट की भारी गिरावट स्टॉक में देखने को मिली।
जी हाँ, ज़बरदस्त गिरावट और सुबह से ही कोई भी रिकवरी के संकेत नहीं है। मामूली सी रिकवरी आई है Navin Flourine में, पर अभी भी तेरह परसेंट से ज़्यादा की गिरावट है। बहुत बहुत शुक्रिया पूजा। बट आदित्य, एक बार चार्ट पे आपसे जानना चाहेंगे, क्योंकि देखिए इस साल के लोस पे आके ये टिका है काउंटर। जनवरी में इस इन्हीं स्तरों का एक लो बनाया था Navin Flourine ने, और आज जिस जितनी गिरावट है, क्यों इसी पर्टिकुलर लेवल पे आके इस काउंटर ने सपोर्ट लिया है? क्या एक ये अहम लेवल है जहां से हम फिर से एक रीबाउंड की उम्मीद करें, या फिर इन स्तरों से और भी कमज़ोर हो सकता है Navin Flourine?
आ, बिल्कुल सृष्टि, बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। आ, जैसा कि आपने कहा कि जनवरी के आसपास जो लोज बनाए थे वहीं पे आके स्टॉक रुका है, करीब thirty seven forty, thirty seven thirty का वो लेवल है और वहां से एक हमने शार्प अप मूव देखा था स्टॉक में, इसीलिए वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और क्रूशियल सपोर्ट लेवल बनता है सृष्टि। वहां से रिकवरी जरूर देखने मिली है, बट थोड़ा वेट एंड वॉच करना पड़ेगा कि अगर वो लेवल को होल्ड करके स्टॉक रिकवरी देती है या फिर उस लेवल को ब्रेक करके उसके नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर देती है। सबसे पहला तो जिनके पास ऑलरेडी है वो आज के लो को स्टॉप लॉस बना के रखे, अगर वो स्टॉप लॉस ब्रेक करता है तो डेफिनेटली फर्दर डाउनसाइड है स्टॉक पे। अब जिनको फ्रेश एंट्री लेनी है, मैं कहूंगा एक बार वेट एंड वॉच करे, हड़बड़ाए ना स्टॉक में एंट्री लेने के लिए। करंट लेवल्स पे risk to reward definitely favourable है, बट हमको ये वॉच करना है कि आज का लो जो है वो स्टॉक होल्ड करेगा कि नहीं करेगा। तो आज का ट्रेडिंग सेशन जाने दें, ट्यूसडे को जब हम ट्रेडिंग रिज्यूम करेंगे, अगर स्टॉक ये लो को होल्ड करके उसके ऊपर ट्रेड करता है तो फिर आज के लो को एक स्टॉप लॉस बना के आप फ्रेश लॉन्ग पोजीशन जरूर ले सकते हैं, क्योंकि रिस्क टू रिवॉर्ड फेवरेबल रहेगा और ऊपर में टारगेट्स आपके थर्टी नाइन हंड्रेड से फोर थाउजेंड टू हंड्रेड के बैठेंगे।
ओके, तो रिस्क टू रिवॉर्ड फेवरेबल रहेगा, पर तब जब आप ट्यूसडे के बाद सुझाए गए स्तरों के पास एंट्री लेंगे। फिलहाल के लिए जो है Navin Flourine आज के लिए आप इग्नोर करें। पर अब आगे बढ़ेंगे और